वर अजदानी लकनुव से है जहाँ पर नकास सित श्रिया पीजे कॉलेज में अहलेवेत के बैनर तले दीश भर के श्रिया धर्मगुरू एकजूट हुए है श्रिया धर्मगुरू के एक मंच पर एकजूट होने का मकसद है आतंगबाद को जड़ से खत्म करना 27 नवंबर को जिस तरह से मुंबई में आतंग की हमला हुआ था उसी के तर्च पर 27 नवंबर को ही धर्मगुरू एकजूट हुए है एकजूट उपर धर्मगुरू ने आतंगबाद के खिलाफ आवाज उठाई और उसे चड़ से खत्म करने को लीकर बाठक में एहम फैसले भी लिये का इस तरहान पर इस कानफरेंस के तरहान फिया धर्मगुरू ने इराक, सीरिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, नाइजिरिया और इरान में दहशत करदों के निशाने पर हैं इरान के मुकदस रोजए में दहशत दरदाना हमले हो रहे हैं मरकजी और रियासती हकूमतों में और उनके जरीय बनाए गए तमाम बोर्ड और कम्यूनिटियों में शियाओं की नमाइंदगी हो और तमाम तलाई जा रहे हैं इसकीमों का फायदा शिया फिरकों को पहुंचे आज का उद्देश भाई पहला तो यह है कि आतंकवाद के खिलाफ दहशत गर्दी के खिलाफ इस मुलक के तमाम बासी शेहरी एक हो जाए और यह लड़ाई जब तक हम मिल के इस खिलाफ नहीं लड़ाए उस वह तक इस लड़ाई को हम जीत नहीं सकते हैं। लड़ाई लड़ाए उस के खिलाफ कमाम धर्म गुरू आज एक मंचपर मौझद है हमारे साथ बात presents मौझब है साहिब अबाद जी सार आज तमाम धर्म गुरू एक मंच पे मजूद है आतंग वाद कुसमाद करने के लिए किस तरीके के आज मुहिंच चले जाएगी क्या कहीं बिसमिल्ला रहमारा ने खीम देखिए ऐसा है कि आतंग वाद से हम पीडित हैं क्योंकि आतंग वाद जो हमारी भी दुश्मान है हमारे मुल्ग देखिए लाजा हमने कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक उलमा कोई खटा किया है और उसके बात हम इस बात पर मंधन कर रहे हैं कि एहले बैद की जो असल शिक्षा है उसको जन जन तक हम पहुंचाएं और लोगों को जागरू कर सकें कि उ हमसे को आतंगवाद को कैसे ख customized हमारे सबरों शेयरे साहिफ औबाद जी जिनका साथ तोर पर कहना था आतंगवाद को समाप्त करने के लिए हम पूरे देश में और अभियान के तरीके से शुरुषाद करेंगे जिसमें आतंगवाद को समाप्त किया जान जायगा से उन्हों